Hi guys, this is Rajdeep and welcome to your technical guide YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल में आप सीखोगे YouTube channel का SEO किस तरीके से प्रॉपरली किया जाता है। दोस्तों मेरे एक से ज़्यादा YouTube channel है और उन सभी चैनल्स को अगर आप YouTube में search करोगे तो देखोगे पहले पेज में ही एकदम टॉप में आ रहा है। जैसे कि your technical guide एक channel है, राजदीप मिश्रा करके एक channel है, एक channel है कार्टून कॉमेडी थिएटर। आप search करके देख सकते हो सारे चैनल्स एकदम फर्स्ट पेज में ही एकदम टॉप में आ गए हैं, वो रैंक कर गए हैं। तो किस तरीके से मैंने ये किया? दोस्तों कुछ लोगों का मानना है कि ज़्यादा सब्सक्राइबर होने के वजह से एक channel रैंक हो जाता है, वो search result पे पहले पेज में एकदम टॉप आ जाता है। तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। राजदीप मिश्रा जो channel है उस पर मेरा सिर्फ ग्यारह सब्सक्राइबर है, एक बंगाली YouTube channel है, उस पर ज़्यादा वीडियोज़ मैंने नहीं डाले, तो सिर्फ ग्यारह सब्सक्राइबर है। और उसके नीचे ही एक channel है जिस पर सेवनटीन सब्सक्राइबर है, उससे नीचे और भी ज़्यादा सब्सक्राइबर वाले चैनल्स है राजदीप मिश्रा करके, पर मेरा जो channel है वो सबसे ऊपर आ रहा है। तो किस तरीके से मैंने ये किया, ये आप भी कर सकते हैं प्रॉपरली SEO करके अपने channel को। तो किस तरीके से करना है जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। एक रिक्वेस्ट रहा, वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, हो सके तो शेयर कर देना, और अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हो तो channel को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ आप अगर इंस्टाग्राम या फिर ट्विटर यूज़ करते हो तो आप ट्विटर और इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों अभी हम लैपटॉप स्क्रीन में आ गए हैं। आपको पहले W W W dot YouTube dot com में चले आना है। अगर यहाँ पे आपका अकाउंट नहीं है तो आप यहाँ पे एक अकाउंट बना लीजिए, अपना channel क्रिएट कर लीजिए। channel क्रिएट करने के लिए यहाँ पे जो राइट टॉप कॉर्नर पे जो आइकॉन है इस पर क्लिक करके आपको सिंपली क्रिएटर स्टूडियो में चले जाना है। जैसे ही आप क्रिएटर स्टूडियो में जाओगे तो आपको एक channel का नाम सिलेक्ट करना है और बस channel क्रिएट कर लेना है। तो ये हो गया आपका पहला काम। अगर आपके पास channel ऑलरेडी है तो ये सब करने का ज़रूरत नहीं है। फिर आपको चले जाना है क्रिएटर स्टूडियो में। क्रिएटर स्टूडियो में आ जाने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे लेफ्ट साइड में जो channel का ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। channel के ऑप्शन पे आ जाने के बाद यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हो ये channel वेरीफाइड है। अगर आप अपना एक channel न्यू क्रिएट करते हो तो आपका channel जो है वो वेरीफाइड नहीं होगा, उसको आपको वेरीफाई करवाना पड़ेगा। आप अपना एक मोबाइल नंबर डाल के वहाँ पे एक एस एम एस के ज़रिए या फिर एक ऑटोमेटेड कॉल के ज़रिए अपने YouTube channel को वेरीफाई करवा सकते हो। तो पहले अपने channel को वेरीफाई करवा लीजिए। अगर आपका channel ऑलरेडी वेरीफाइड है तो नेक्स्ट स्टेप्स को फॉलो कीजिए। इसके बाद आपको जो करना है, आपको सिंपली अपने डैशबोर्ड में चले आना है। डैशबोर्ड पे आ जाने के बाद यहाँ पे व्यू channel का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, इस पे क्लिक कर देना है।
फिर यहाँ पे कस्टमाइज channel का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो कस्टमाइज channel पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो इसका जो लुक है वो चेंज हो गया है। तो अभी आपको चले जाना है अबाउट सेक्शन पे। तो दोस्तों अबाउट सेक्शन में आ जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने एक डिस्क्रिप्शन लिख के रखा है, अपना जो ईमेल आईडी है फॉर बिजनेस इंक्वायरीज वो भी यहाँ पे ऐड करके रखा है, अपना लोकेशन यहाँ पे डाल दिया है। तो ये सब चीज़ आपको पहले कर लेना है। अगर आप अपना ईमेल आईडी यहाँ पे ना भी डालना चाहो, लोकेशन ना भी डालना चाहो, वो बाद में डाल सकते हो, पर आपको पहले एक गुड डिस्क्रिप्शन अपने channel के लिए लिख लेना है। और ध्यान रखिएगा अपने डिस्क्रिप्शन में आपका channel का जो नाम है your technical guide, जैसे मेरे channel का नाम है, उसको आप अपने डिस्क्रिप्शन में दो से तीन बार ज़रूर इंडिकेट कर दीजिएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, hello friend welcome to your technical guide. इस तरीके से मैंने your technical guide का नाम दो से तीन बार या फिर उससे भी ज़्यादा लिख के रखा है। यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हो your technical guide, फिर यहाँ पे your technical guide. साथ ही साथ आप अपने डिस्क्रिप्शन में ये भी बता देना कि ये channel किस रिलेटेड है। अगर आपका channel टेक्निकल रिलेटेड है तो आप अपने डिस्क्रिप्शन में बता देना, जैसे कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, टेक्निकल, ये सब टर्म बहुत बार यहाँ पे यूज़ किए गए हैं। अगर आपका channel कॉमेडी के ऊपर है तो आप उसको भी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में ज़रूर लिख दीजिएगा, इससे वो बहुत जल्द search में आ जाएगा। अगर कोई मतलब टेक्निकल channel करके भी search करेगा तो आपका channel आ जाएगा, कोई फनी channel करके search करेगा वो भी आ जाएगा। तो ये सब आप अपने डिस्क्रिप्शन में अच्छे से लिख लीजिएगा। अगर आप as a example your technical guide channel का अबाउट सेक्शन में आके इसका डिस्क्रिप्शन देखना चाहते हो तो आप देख सकते हो। और साथ ही साथ ख्याल रखिएगा, अगर आपका channel किसी दूसरे लैंग्वेज में है इंग्लिश को छोड़ के, तो आप उस लैंग्वेज को भी अपने डिस्क्रिप्शन में थोड़ा बहुत यूज़ कर दीजिएगा। जैसे मैं अपना वीडियोस इस channel पे HINDI में बनाता हूँ तो आप देख सकते हैं मैंने डिस्क्रिप्शन HINDI लैंग्वेज से स्टार्ट किया है, नमस्कार दोस्तों ऐसा करके स्टार्ट किया है। अगर आपका channel बंगाली में है या फिर किसी और लैंग्वेज में है तो आप उस लैंग्वेज में भी डिस्क्रिप्शन सेक्शन में थोड़ा बहुत कुछ लिख देना। तो ये स्टेप आप फॉलो कर लीजिएगा। फिर जो नेक्स्ट स्टेप है वो मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको फिर से क्रिएटर स्टूडियो में चले जाना है। क्रिएटर स्टूडियो में चले जाने के बाद अभी आपको अपने channel का SEO करना है बाय channel कीवर्ड। आपको अपने channel के लिए channel कीवर्ड या फिर channel टैग सेट करना है, जिससे कि आपका channel दो से तीन दिन के अंदर या फिर मैक्सिमम फाइव डेज के अंदर रैंक में आ जाएगा। इसके लिए आपको सिंपली यहाँ पे channel के ऑप्शन पे चले जाना है।
channel के ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे नीचे आप एडवांस्ड का ऑप्शन देख सकते हो, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे आ जाओगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो channel कीवर्ड्स करके एक ऑप्शन है, जहाँ पे मैंने कुछ कीवर्ड डाल के रखे हैं। तो ये कीवर्ड आपको कैसे डालना है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे कंट्री मैं इंडिया दे के रखा हूँ, आप अपने हिसाब से अपना कंट्री चूज कर लेना। अगर आप अबाउट सेक्शन में ऑलरेडी अपना कंट्री सेट कर चुके हो तो यहाँ पे कंट्री ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर आपने सेट नहीं करके रखा हो तो यहाँ पे सेट कर लेना। फिर यहाँ पे channel कीवर्ड्स आपको डालने हैं, तो किस तरीके से लिखना है वो मैं बता देता हूँ। दोस्तों पहले आपके channel कीवर्ड में आपके channel का नेम दे देना होगा, फिर एक कॉमा देना होगा। कॉमा के बाद कोई भी स्पेस नहीं देना है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। फिर आपका channel का नाम आपको स्प्लिट कर करके लिखना है। जैसे कि मेरे channel का नाम है your technical guide, मैं अपने channel का ही एग्जाम्पल आपको दिखा देता हूं। तो पहले मैं लिखूंगा your technical guide, ये पूरा channel का नाम, फिर एक कॉमा, फिर मैं लिखूंगा your comma technical comma guide comma, अभी मैं इसको लिखूंगा your technical. आप देख सकते हो your technical के बीच में कोई भी स्पेस नहीं है। आप चाहो तो पूरा your technical guide एक बार विदाउट स्पेस में लिख सकते हो। फिर आप इसको your technical, ये एक बार विदाउट स्पेस के, और फिर एक बार टेक्निकल गाइड, ये दोनों विदाउट स्पेस के आपको दे देना है। फिर आपको आपका channel जिस टॉपिक पे है उस टॉपिक को यहाँ पे लिख देना है। जैसे कि मेरा channel टेक रिलेटेड वीडियोस के ऊपर है तो मैं टेक लिखता हूँ, फिर टेक्निकल लिखता हूँ, फिर टेक्नोलॉजी लिखूंगा, फिर कॉमा के बाद आपको स्पेस नहीं देना है, ये आप ध्यान में रखिएगा। फिर मैं यहाँ पे लिखूंगा वीडियोस, फिर ट्यूटोरियल। जो टेक्निकल channel है उसका जो कैटेगरी है वो है how to style, how and style, तो मैं how to यहाँ पे दे देता हूँ, लर्निंग दे देता हूँ। तो दोस्तों इसी तरीके से आपका channel जिस कैटेगरी पे है उस कैटेगरी के लिए आपको कुछ कीवर्ड सेट कर देने हैं। आप यहाँ पे अपना नाम भी दे सकते हो, ताकि आपका नाम जब YouTube पे search किया जाए तो आपके channel का वीडियोस भी वहाँ पे आ जाए। जैसे कि आप Rajdeep Mishra करके अगर YouTube में search करोगे तो मेरा channel तो एकदम ऊपर में आ, आ ही जाएगा, साथ ही साथ नीचे जो वीडियोस होंगे उस पर आप देख सकते हो your technical guide का भी कुछ वीडियोस आ रहे हैं। वो क्यों आ रहे हैं? क्योंकि मैंने अपने channel में अपना नाम सेट करके रखा है channel कीवर्ड्स के तौर पे। साथ ही साथ मैं अपने वीडियोस में जो टैग यूज़ करता हूँ अपने डिस्क्रिप्शन में भी अपना नाम दे देता हूँ, इसीलिए मेरे नाम से भी अगर YouTube channel में कोई YouTube में कोई search करता है तो your technical guide का वीडियोस आ जाता है। तो I hope दोस्तों आप समझ गए हो। अगर आपका channel कॉमेडी के ऊपर है तो आप कॉमेडी फॉमेडी ये सब देख दे सकते हो। I hope आप समझ गए हो। अगर फिर भी कोई भी दिक्कत आता है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं, मैं ज़रूर आपका आंसर करूंगा। या फिर आप मुझे फेसबुक में, ट्विटर में, इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी आप मुझे मैसेज कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।